Hello friend, welcome to our channel knowledge of pharmacy. तो डी फार्म फर्स्ट ईयर का health education and community pharmacy का एक टॉपिक <clears throat> जो कि कम्युनिकेबल डिजीज यानी संचार होने वाली डिजीज, जिसमें हम इंटेस्टाइनल इन्फेक्शन यानी आंतों का इन्फेक्शन या <clears throat> इंटेस्टाइन का इन्फेक्शन जो है में हम फूड पॉइजनिंग टॉपिक है। ठीक, आज जो है फूड पॉइजनिंग ये टॉपिक है। तो food poisoning is a defined as a acute gastroenteritis. Gastroenteritis gastroenteritis का मतलब हिंदी होगा गैस्ट्रो आंत शोध यानी आंतों में शोध, सूजन। इसको हम कह सकते हैं intestinal infection, diarrhoea, cramp, vomiting और फीवर। ये सब सारे कंडीशन जब होते हैं तो वही कहलाता है gastro inter enteritis cause by injection. Injection क्या होता है? जैसे हम किस कोई फूड इंटेक करें, टेकिंग फूड फॉर बॉडी, उसी को क्या बोलेंगे? Ingestion. For food of the drink contaminated यानी दूषित विथ बैक्टीरिया, जो खा रहे हैं, पी रहे हैं, ठीक, जो भी अपने बॉडी में क्या कहते हैं, टेकिंग बॉडी फॉर फूड, जो भी खा पी रहे हैं वो कंटामिनेटेड हो, उसमें बैक्टीरिया प्रेजेंट हो, देयर टॉक्सिक ऑफ केमिकल, वो बैक्टीरिया टॉक्सिक यानी जहर का काम हो, टॉक्सिक का काम करें, चाहे वो केमिकल के रूप में हो यानी रसायन के रूप में हो, या प्लांट, प्लांट से, जैसे कुछ प्लांट होते हैं जैसे जहरीले मशरूम, ये सब, इससे ठीक जो हम इंटेक करते हैं वो जहर हमारे लिए जहर का कार्य करे, उसी को हम फूड पॉइजनिंग कहते हैं। एंड एनिमल पॉइजनिंग, चाहे वो एनिमल का मीट ऐसा कुछ हो, वो पॉइजनस हो, इसी को हम फूड पॉइजन पॉइजनिंग बोलते हैं। क्या? फूड पॉइजनिंग बोलते हैं। ठीक, अब तो समझ आ गया होगा। Type of food poisoning, food poisoning के कितने टाइप होते हैं? सबसे पहले non bacterial food poisoning. Non bacterial food poisoning का मतलब होता है जिसमें बैक्टीरिया प्रेजेंट ना हो, इस प्रकार की फूड पॉइजनिंग। तो जिसमें बैक्टीरिया ना होंगे तो वो उस पॉइजनिंग को क्या बोलेंगे? <clears throat> नॉन बैक्टीरियल फूड पॉइजनिंग। तो ये काज्ड बाई केमिकल, ये केमिकल से काज होता है, केमिकल यानी रसायन से काज होता है, चाहे जो भी रसायन, जैसे फर्टिलाइजर, फर्टिलाइजर्स का मतलब होता है उर्वरक या खाद, पेस्टिसाइड कीटनाशक, ठीक, कीटनाशक आर प्लांट, जो भी प्लांट के लिए या कीटनाशक या कीटनाशक या फिर प्लांट, प्लांट क्या होते हैं? प्लांट से भी, जैसे हमने मशरूम बताया, किसी कोई भी प्लांट हो उसमें जो है वो जहर का काम करे, जहरीले प्लांट होते नहीं हैं, होते हैं, उसको अगर खा लिया। सी फूड, सी फूड का मतलब जैसे जो भी समुद्र से निकले हुए फूड हैं, चाहे वो शैवाल हुए, मछली हुई, ये सब जहरीली, ये सब जो हैं सी फूड का मतलब होगा कि समुद्र से जो भी फूड हमें प्राप्त होता है, ठीक, तो और उसमें बैक्टीरिया ना हो, तो इस प्रकार से ये पॉइजनिंग नॉन पॉइजनिंग कहलाती है। अब bacterial food poisoning, bacterial food poisoning का अर्थ है जिसमें बैक्टीरिया फूड में प्रेजेंट हो, उस प्रकार की food poisoning caused by food contaminated with bacteria they are toxic. अब इसमें <clears throat> bacteria के जो कंटामिनेशन होता है, दूषित होता है, बैक्टीरिया के थ्रू होता है। बैक्टीरिया क्या माइक्रो ऑर्गेनिज्म के थ्रू होता है, जैसे वायरस, फंगस, बैक्टीरिया और <clears throat> Nematoda हो सकता है, ठीक। तो इसमें जो है बैक्टीरिया हम देखते हैं, ठीक। There bacteria was the produce food poisoning are, bacteria produce करते हैं फूड को पॉइजनिंग बनाते हैं, यानी फूड पॉइजनिंग। जैसे सालमोनिला, सालमोनिला बैक्टीरिया है, या <clears throat> स्टेप्टोफाइलोकोकस ये भी एक बैक्टीरिया है, और ये क्लस्ट्रीडियम बोट्यूलियम या क्लस्ट्रीडियम परफ्यूरिजेनेसस या बैसिलस केयर, केरस, ये बैक्टीरिया जो है क्या करते हैं, भोजन को यानी फूड को पॉइजनस बना देते हैं, क्योंकि इनकी ग्रोथ हो जाती है, अपना क्लोन बढ़ाते हैं और भोजन को पॉइजनस कर देते हैं। इनसे डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के डिजीज हो जाते हैं। अब इन्वेस्टिगेशन ऑफ फूड पॉइजनिंग, हम कैसे फूड फूड को कैसे हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे, निरीक्षण करेंगे कि इसमें पॉइजनिंग, फूड में पॉइजन है कि नहीं है। तो all the people have taken the particular food must be examined also acquired for symptom. इसका मतलब ये है कि जो भी <clears throat> जो सिम्टम होते हैं पीपुल में, पीपुल have taken, people ने जो टेक किया है पार्टिकुलर फूड को, जो उसने फूड को लिया है, must be exam also acquired for symptom. Acquired for symptom का मतलब पता लग, एक्वायर्ड का मतलब पता लगाते हैं उसके सिम्टम के आधार पे कि उसमें कौन सा बैक्टीरिया प्रेजेंट है या नहीं है। और दूसरा हम देखेंगे sample for food must be sent for laboratory investigation. Sample, हम फूड का सैंपल लेते हैं, उसको इन्वेस्टिगेशन के लिए सेंड यानी भेजते हैं लेबोरेटरी में। लेबोरेटरी में भेजेंगे, सेंड करेंगे और पता लगाएंगे, इन्वेस्टिगेशन होगा, निरीक्षण होगा कि इसमें जो है बैक्टीरिया प्रेजेंट है या नहीं है। एनिमल, तीसरा जो है animal exam experimental experimentation can be carried out by feeding rhesus monkey. Rhesus monkey होते हैं with ruminated for food. Ruminated मतलब कि बचा हुआ अवशेष। सबसे पहले क्या करते हैं, एनिमल यानी जानवरों पर जो एक्सपेरिमेंट करते हैं, कैरिड करते हैं आउट फीडिंग रेसस मंकी को, ठीक। और जो बचा हुआ फूड है उससे अवशेष जो बचा है उसको देते हैं। इससे पता चलता है कि इसमें बैक्टीरियल ग्रोथ हो गई है कि नहीं, अगर मंकी को कोई प्रॉब्लम होती है, बीमार होता है। और चौथा देखते हैं, environmental like kitchen and eating palace must be examined. जो भी जहाँ भी बन रहा है, जहाँ भी वो किचन है, उस पैलेस को हम पूरी तरह से एग्जामिनेशन करते हैं, ठीक। Like kitchen and eating palace, जो भी खाने पीने का पैलेस है जहाँ पे रखा होता है उसका एग्जामिनेशन करते हैं। अब प्रिवेंशन एंड कंट्रोल कैसे करते हैं, तो प्रिवेंशन एंड कंट्रोल में फूड सेनि-, सैनिटेशन, सैनिटेशन का मतलब सुना है कि फूड को हम पूरी, पूरी तरह से सैनिटाइज करके हाइजीनिक कंडीशन बनाए जहाँ पे वो फूड बन रहा हो, या फिर देखते हैं मेजर, इसको हम मापते हैं या पता लगाते हैं। Personal hygienic of cook and food है हैंडलर, जो भी पूरी तरह से पर्सनल हाइजीनिक होना चाहिए। कुक्स जो खाना बना रहा हो या फूड को जो ले जा रहा हो, कैरी कर रहा हो, पैकिंग कर रहा हो, रख रहा हो, ये सब सारी चीज़ें जो हैं ये <clears throat> का जो है हम पूरी तरह से मेजर करते हैं। Regular examination of food handler, जो ले जाने वाला हो, लाने वाला हो, सबका पूरी तरह से सैनिटाइज करते हैं। रेगुलर एग्जामिनेशन करते रहते हैं कि इसमें बैक्टीरिया हैं कि नहीं हैं, और इसके पास ये सब जो है, जो भी हैंडलर है उसको सैनिटाइज करते हैं। इंसेप्शन ऑफ मीट, इंसेप्शन का मतलब निरीक्षण करते हैं, पता लगाते हैं। और ये क्या करते हैं, इंसेप्शन मतलब वो थोड़ा सा उसको लेके हमेशा निरीक्षण करते हैं। अब पर पेस्टुराइजेशन ऑफ मिल्क, ये पढ़ा होगा आपने कि मिल्क का हम सेवन सिक्सटी डिग्री सेंटीग्रेड पर आधा घंटे तक गर्म करते हैं, जिससे उसके बैक्टीरिया मर जाएं, ठीक। पाश्चुराइजेशन आपने पढ़ा होगा। हेल्थ फूड्स कुक एंड <clears throat> जो भी हैंडलर हैं, कुक्स हैं, फूड्स हैं, सबको हम बेल, बेल, बेल क्या करते हैं, क्लीन करते हैं, साफ सुथरा रखते हैं। जो भी उसमें कार्यकर्ता हों, जो बना रहे हैं, पैकेजिंग कर रहे हों, ले जा रहे हों। प्रोटेक्शन ऑफ कवरिंग, प्रोटेक्शन यानी सुरक्षित करते हैं और कवर करते हैं। Food during, during processing and store, जहाँ पे स्टोर किया जा रहा है और जहाँ पे प्रोसेस यानी बन रही है उसको जो है पूरी तरह से कवरिंग करते हैं, ढक के रखते हैं। रेफ्रिजरेस, रेफ्रिजरेशन, इसमें क्या करते हैं, ओवरनाइट को <coughs> स्टोर करते हैं, ठीक, रेफ्रिजरेशन में कि वहाँ बैक्टीरिया का ग्रोथ ना हो। कैनल्ड फूड, कैनल्ड फूड क्या होते हैं, कैनल्ड का मतलब क्या होता है, बंद बंद डिब्बे का फूड, <coughs> यानी पूरी तरह से जो बंद डिब्बे का फूड है उसमें गैस का फॉर्मेशन होता है, इसीलिए हम उसको भी चेक करते हैं। एंटीटॉक्सिक काज ब्यूटोलिज्म, ब्यूटोलिज्म क्या होता है, रियर पॉइजनिंग होती है, ठीक, उससे बचाते हैं। <coughs> ओके थैंक्स, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।